नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो के माध्यम से पिछले 12 महीनों का 450 सबसे महत्वपूर्ण करंट अफेयर को डिस्कस किया जाएगा। जो 450 सबसे महत्वपूर्ण करंट अफेयर को पार्ट बाय पार्ट में आपके डिस्कस किया जाएगा, तो आप सभी लोग सारे पार्ट को ध्यान से देखिएगा। साथ ही आपको जानकारी दे दें कि अपने चैनल पर पिछले 18 महीने का करंट अफेयर अपलोड है, मंथ बाय मंथ करके। किसका करंट अफेयर है तो स्पीडी मैगजीन का करंट अफेयर है, और कहाँ पर मिलेगा तो आप लोग प्लेलिस्ट में जाइएगा, सारे वीडियो आपको मिल जाएगा। तो आइए देखते हैं पहला क्वेश्चन कि हाल ही में माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप विकसित करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? तो महाराष्ट्र बन गया है। हाल ही में माइग्रेशन ट्रैकिंग सिस्टम ऐप विकसित करने वाला पहला राज्य कौन बन गया है? तो महाराष्ट्र बन गया है। हाल ही में दुनिया का सबसे लंबा ग्लास ब्रिज किस देश में बनाया गया है? तो किस देश में बनाया गया है? वियतनाम में बनाया गया है। वियतनाम में बनाया गया है। बिहार के पहले ग्रीनफील्ड एथेनॉल संयंत्र का उद्घाटन कहाँ पर किया गया है? तो पूर्णिया में किया गया है। इसका उद्घाटन बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार जी के द्वारा किया जा रहा है। यह संयंत्र जो है कितने की लागत से बन रहा है? तो 105 करोड़ रुपए की लागत से बन रहा है। हाल ही में डब्ल्यूटीओ के बारहवें मंत्री स्तरीय सम्मेलन का आयोजन कहाँ पर किया गया, किया जा चुका है? तो कहाँ पर किया गया है? ये जेनेवा में किया गया है। कहाँ पर किया गया है? जेनेवा में किया गया है। डब्ल्यूटीओ वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन की स्थापना कब होता है? उन्नीस सौ पंचानवे में इसकी स्थापना होता है। और इसका मुख्यालय कहाँ पर है? तो जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। जेनेवा स्विट्जरलैंड में इसका मुख्यालय है। ठीक है, यहाँ पर एक चीज़ आप देख रहे हैं कि जेनेवा भी दे दिया है और स्विट्जरलैंड भी दे दिया है। ठीक है, तो जेनेवा मानिएगा। ठीक है, जेनेवा जो है कहाँ पर स्थित है? तो स्विट्जरलैंड देश में स्थित है जेनेवा। नेक्स्ट है विश्व मलेरिया दिवस 2022 की थीम क्या है? तो जो विश्व मलेरिया दिवस कब मनाया गया? तो 25 अप्रैल को मनाया गया और इसका थीम है harness innovation, harness innovation to reduce the malaria disease burden and save lives इसका थीम है। फिर से बोलते हैं, harness innovation to reduce the malaria disease burden and save life इसका थीम है। हाल ही में केंद्रीय मंत्री अनुराग ठाकुर ने किस शहर में खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स के दूसरे संस्करण का उद्घाटन किया है? तो बेंगलुरु कर्नाटक में किया है। बेंगलुरु कर्नाटक में किया है। हाल ही में भारत के पहले पोर्टेबल सोलर रूफटॉप सिस्टम का अनावरण कहाँ पर किया गया है? तो गुजरात के गांधीनगर में किया गया है। इसे दोबारा देखिएगा, भारत के पहले पोर्टेबल सोलर रूफटॉप सिस्टम का अनावरण कहाँ पर किया गया है? गांधीनगर में किया गया है। दृष्टिबाधित लोगों के लिए देश का पहला रेडियो चैनल अच किस शहर में लॉन्च किया गया है? तो अच जो है कहाँ पर लॉन्च किया गया है?
नागपुर में लॉन्च किया गया। महाराष्ट्र के नागपुर में लॉन्च किया गया है। बारहवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप किसने जीता है? बारहवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप किसने जीता है? किसके द्वारा जीता गया है? हरियाणा राज्य के द्वारा जीता गया है। जो बारहवीं सीनियर पुरुष राष्ट्रीय हॉकी चैंपियनशिप है वो हरियाणा राज्य के द्वारा जीता गया है। हरियाणा राज्य के द्वारा जीता गया है। यहाँ के मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर हैं। महिला क्रिकेट विश्व कप 2022 का खिताब किस देश ने जीता है? तो ऑस्ट्रेलिया ने जीता है। किसे हराकर जीता है? तो इंग्लैंड को हराकर जीता है। इसका आयोजन कहाँ पर किया गया था? तो न्यूजीलैंड देश में इसका फाइनल मैच का आयोजन किया गया था। कहाँ पर? क्राइस्ट चर्च में किया गया था। क्राइस्ट चर्च में किया गया था। रेलवे सुरक्षा बल ने कथित कालाबाजारी करने वालों के खिलाफ कौन सा अखिल भारतीय अभियान चलाया है? तो ऑपरेशन उपलब्ध चलाया है। दोबारा देखिएगा, रेलवे सुरक्षा बल ने कथित कालाबाजारी करने वालों के खिलाफ कौन सा अखिल भारतीय अभियान चलाया है? तो ऑपरेशन उपलब्ध चलाया है। और साथ ही आपको याद रखना है कि आरपीएफ, आरपीएफ के द्वारा जो है ऑपरेशन आहट, आरपीएफ के द्वारा जो है ऑपरेशन आहट नाम से मानव तस्करी पर अंकुश लगाने हेतु जो है एक राष्ट्रव्यापी अभियान चलाया। इसे दोबारा देखिएगा, आरपीएफ के द्वारा जो है आरपीएफ रेलवे पुलिस फोर्स के द्वारा ऑपरेशन आहट नाम से मानव तस्करी पर अंकुश लगाने के लिए जो है एक राष्ट्रव्यापी अभियान शुरू किया है। पहला लता दीनानाथ मंगेशकर, पहला लता दीनानाथ मंगेशकर पुरस्कार निम्नलिखित में से किसे प्रदान किया गया है? तो प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रदान किया गया है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी को प्रदान किया गया है। किस मंत्रालय ने जो है, किस मंत्रालय ने डोनेट ए पेंशन पहल की शुरुआत की है? तो श्रम मंत्रालय के द्वारा जो है डोनेट ए पेंशन पहल की शुरुआत किया गया है। किस शहर में, किस शहर में देश के पहले ड्रोन स्कूल का उद्घाटन किया गया है? तो कहाँ पर किया गया है? ग्वालियर में किया गया है। ग्वालियर किस राज्य में स्थित है? तो मध्य प्रदेश राज्य में स्थित है। शिवराज सिंह चौहान वहाँ के सीएम है। पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी, पूर्व क्रिकेट खिलाड़ी शेन वॉर्न का निधन हो गया है। उनका संबंध किस देश से है? तो शेन वॉर्न का जो संबंध है ऑस्ट्रेलिया देश से है। और आपको याद रखना है कि एक एंड्रू साइमंस थे, एंड्रू साइमंस थे, उनका भी हाल ही में सड़क दुर्घटना में मौत हो गया। उनका भी संबंध ऑस्ट्रेलिया से ही था। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के अवसर पर स्वदेशी रूप से विकसित स्वचालित ट्रेन सुरक्षा, ट्रेन सुरक्षा प्रणाली का सफल परीक्षण किया गया, जिसका नाम क्या है? तो इसका नाम है कवच। क्या नाम है? कवच। इसे दोबारा देखिएगा। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस के अवसर पर स्वदेशी रूप से विकसित स्वचालित ट्रेन सुरक्षा प्रणाली का सफल परीक्षण किया गया, जिसका नाम क्या है? तो इसका नाम कवच है।
बेहतर मृदा स्वास्थ्य के लिए, बेहतर मृदा स्वास्थ्य के लिए कार्बन न्यूट्रल खेती शुरू करने वाला देश का पहला राज्य कौन बन गया है? तो केरल देश का पहला राज्य बन गया है कार्बन न्यूट्रल खेती शुरू करने वाला। पहली बार किस टीम ने इंडियन सुपर लीग ट्रॉफी का खिताब जीता है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट प्रश्न है। पहली बार जो है किस टीम ने इंडियन सुपर लीग ट्रॉफी का खिताब जीता है? तो ये जीता गया है हैदराबाद एफसी के द्वारा जीता गया है, हैदराबाद एफसी के द्वारा जीता गया है। किसे पराजित करके जीता है? ये वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है। किसे पराजित करके जीता है? तो केरल ब्लास्टर को पराजित करके जीता है, केरल, केरल ब्लास्टर को पराजित करके जीता है। तो ए इसका राइट आंसर हो जाएगा। वर्ष 2022-23 के लिए वित्त मंत्री निर्मला सीतारमन द्वारा कितने करोड़ का बजट पेश किया गया है? तो उनचालीस लाख चौवालीस हज़ार नौ सौ नौ करोड़ रुपये का बजट पेश किया गया है। तो डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। और इसमें आपको याद रखना है कि राजस्व प्राप्ति से कितना पैसा आएगा, राजस्व प्राप्ति से कितना पैसा आएगा, तो बाईस लाख, बाईस लाख चार हज़ार चार सौ बाईस करोड़ रुपया जो है कहाँ से आएगा? राजस्व प्राप्ति से। और इसका पिछला वीडियो में आपको बता चुके हैं कि राजस्व प्राप्ति क्या होता है। दूसरा है पूंजीगत प्राप्ति, पूंजीगत प्राप्ति से कितना आएगा? तो सत्रह लाख, सत्रह लाख चालीस हज़ार चार सौ सतासी रुपये आपके जो है पूंजीगत प्राप्तियों से आएगा। आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार वित्त वर्ष 2021-22 के लिए अस्थिर मूल्य पर जीडीपी वृद्धि दर कितना प्रतिशत अनुमानित है? ध्यान रखिएगा, अस्थिर मूल्य पर जीडीपी वृद्धि दर कितना प्रतिशत अनुमानित है? तो 9.2% आपके अनुमानित है 2021-22 में। जबकि आपको याद रखना है कि 2020 और 21 में, 2020 और 21 में कितना आपके वृद्धि हुआ है, तो आपको याद रखना है 7.3%, 7.3%। इसे नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। भारत और बांग्लादेश ने किस तिथि को मैत्री दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है? तो 6 दिसंबर को जो है भारत और बांग्लादेश ने जो है मैत्री दिवस के रूप में मनाने का निर्णय लिया है। आपको याद रखना है कि 6 दिसंबर 1971 को भारत के द्वारा जो है बांग्लादेश को देश का मान्यता दिया गया था। उस समय बांग्लादेश आज़ाद भी नहीं हुआ था। बांग्लादेश आज़ाद कब हुआ था? तो 6 दिसंबर में 10 दिन जोड़ दीजिए तो आपके बांग्लादेश आज़ाद हुआ था। कब आज़ाद हुआ था? तो 16 दिसंबर को बांग्लादेश आपके आज़ाद होता है। 16 दिसंबर को बांग्लादेश आज़ाद होता है 1971 में।
हाल ही में खबरों में रहा बखीरा वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में स्थित है? बखीरा, बखीरा जो वन्यजीव अभ्यारण्य है उत्तर प्रदेश राज्य में स्थित है। उसमें आपको याद रखना है कि एक है खिजा, खिजादिया, खिजादिया वन्यजीव अभ्यारण्य ये कहाँ पर स्थित है? यह गुजरात में स्थित है। वर्तमान में भारत में कितने रामसर साइट हैं? तो कितने हैं? चौंसठ है। पहले कितना था? उनचास प्लस पाँच प्लस दस, चौंसठ वर्तमान में आपकी भारत में रामसर साइट है। अगर वीडियो कोई बाद में देखिएगा ये चेंज हो जाएगा तो इसे आप लोग अपना चेंज कर लीजिएगा, ठीक है, क्योंकि अभी चौंसठ है वर्तमान में जब वीडियो रिकॉर्ड किया जा रहा है तब। निम्नलिखित नियुक्तियों में कौन आपके सुमिलित नहीं है? इसमें से कौन आपके सुमिलित नहीं है? इसका मतलब गलत कथन को आपको ढूंढना है। नीति आयोग के उपाध्यक्ष कौन है? सुमन के बेरी हैं, बिल्कुल ठीक है। रेलवे बोर्ड के सीईओ एवं अध्यक्ष विनय कुमार त्रिपाठी हैं, ये ठीक है। मुख्य आर्थिक सलाहकार के विजय राघवन वर्तमान में नहीं है, ये पहले थे। तो वर्तमान में कौन है? तो वर्तमान में अनंत नागेश्वरन है, अनंत नागेश्वरन, ठीक है, नागे नागेश्वरन। तो सी वाला गलत हो जाएगा। डीआरडीओ के महानिदेशक कौन है? तो जी सतीश रेड्डी, आप सभी को पता है। तो इसमें गलत कौन हो गया? सी ऑप्शन आपका गलत हो गया है। बत्तीसवां नाटो शिखर सम्मेलन 2022 किस देश में आयोजित किया गया है? तो स्पेन में आयोजित किया गया। स्पेन के किस शहर में? तो स्पेन के मैड्रिड शहर में, स्पेन के जो है मैड्रिड शहर में किया गया है। कब किया गया है? तो अट्ठाईस से उनतीस जून को किया गया है। जो नाटो है इसकी स्थापना कब होता है? उन्नीस सौ उनचास में। इसका हेडक्वार्टर कहाँ पर है? तो ब्रुसेल्स में इसका हेडक्वार्टर है। कहाँ पर? ब्रुसेल्स में इसका हेडक्वार्टर है। इसे नोट कीजिएगा, इंपॉर्टेंट है। ब्रुसेल्स कहाँ पर है? तो बेल्जियम की राजधानी है। विश्व खुशहाली सूचकांक 2022 में भारत को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ है? तो भारत को एक सौ छत्तीसवां स्थान मिला है। पहला स्थान किसे दिया गया है? तो फिनलैंड को पहला स्थान दिया गया है। तीसवां व्यास सम्मान वर्ष 2021 के लिए किसे प्रदान किया गया है? तो व्यास कौन है? जो व्यास होता है असगर क्या, जो व्यास होता है अक्सर क्या करता है? गाता बजाता है। तो ठीक क्या होता है? असगर बजाहत। असगर बजाहत जो है, असगर बजाहत को तीसवां व्यास सम्मान दिया गया है 2021 के लिए। हाल ही में किस देश के प्रधानमंत्री ने पहली बार आपातकालीन अधिनियम लागू किया है? तो कनाडा के प्रधानमंत्री ने पहली बार आपातकालीन अधिनियम को लागू किया है। Tokyo para Olympic, Tokyo para Olympic 2020 में पदक तालिका में भारत को कौन सा स्थान मिला है? ध्यान रखिएगा, टोक्यो पैरा ओलंपिक में कौन सा स्थान मिला है? चौबीसवां स्थान मिला है। भारत के द्वारा कुल कितना मेडल जीता गया? भारत के द्वारा कुल 19 मेडल जीता गया था। जबकि ओलंपिक में भारत कौन सा स्थान पर रहता है? ये तो हो गया आपके टोक्यो पैरा ओलंपिक। और ओलंपिक में अड़तालीसवें स्थान पर भारत रहता है। भारत के द्वारा कुल सात पदक जीता जाता है।
हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वयं की वन्यजीव कार्य योजना पारित की है और ऐसा करने वाला वह भारत का पहला राज्य बन गया है? दोबारा देखिए, हाल ही में किस राज्य सरकार ने स्वयं की वन्यजीव कार्य योजना पारित की है और ऐसा करने वाला वह भारत का पहला राज्य बन गया है? तो उसका नाम क्या है? तो महाराष्ट्र राज्य है, महाराष्ट्र राज्य है। किस देश ने अपने पहले स्वदेशी रूप से विकसित रॉकेट नूरी का सफल परीक्षण किया है? तो दक्षिण कोरिया ने जो है नूरी रॉकेट का सफल परीक्षण किया है।